हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में Jamia Millia Islamia में जो भी स्टूडेंट खासकर Jamia free ias coaching या RCA के नाम से जो इस बार entrance exam होने वाला है, यानी कि free ias coaching या RCA का एप्लीकेशन फॉर्म कैसे fill करेंगे इसके बारे में बात करेंगे। आप चाहें तो ये Jamia RCA का फॉर्म आप अपने मोबाइल से भी fill कर सकते हैं और लैपटॉप से भी fill कर सकते हैं। बहुत आसान है, ज़्यादा टफ नहीं है, आप आराम से fill कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और सर्च कर लेना है Jmicoe. Search कर लेने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा जो मुझे दिख रहा है, एंड इसके बाद आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। फॉर्म का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया जाएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा Jmi का वेबसाइट सर्च किए होंगे तो शायद हो सकता है ये शो नहीं कर रहा हो, तो आप क्या करिएगा, अपना सर्चिंग हिस्ट्री एक बार क्लियर कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली एडमिशन के सेक्शन में आप या मोबाइल से देख रहे हो लैपटॉप से देख रहे हो तो इसके नीचे दिख रहा होगा। अब इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, क्योंकि ऑलरेडी जब RCA का नोटिफिकेशन आया था Jamia का, उसमें उन्होंने कहा था कि 18 मार्च से फॉर्म fill होना स्टार्ट होगा। तो चलिए अभी इसके वेबसाइट पर आ गए। आप नए स्टूडेंट हैं, आपको सबसे पहले क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना होगा। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे एक न्यू आइकन इस तरीके से ओपन होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना बेसिक डिटेल fill करना पड़ेगा, जैसे आपको यहाँ पे आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर बताना होगा, father name, mother name, email ID, एक पासवर्ड बनाएंगे वही पासवर्ड दोबारा लिखेंगे, आपका अपना मोबाइल नंबर, और इसके बाद जो है ये कैप्चा जो दिख रहा है इसमें यहाँ पे टाइप करेंगे, एक बार साइन अप बार पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये होगा कि जो ये जो ईमेल आईडी यूज़ कर रहे हैं और यहाँ जो पासवर्ड, इसी ईमेल आईडी और पासवर्ड से आगे आपके फॉर्म fill होंगे, तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं एक एग्जांपल लेकर यहाँ पे fill कर रहा हूँ। जैसे अब यहाँ पे डिपेंड करेगा, अगर आपका तीन ही नवंबर मतलब फर्स्ट और मिड और सब है तो मैं सारे मेंशन करेगा। तो यहाँ पे जो है सिर्फ एक स्टूडेंट का नाम एम डी आरिफ है तो सिर्फ आरिफ ले रहे हैं, और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज़ करते हैं। तो डेट ऑफ बर्थ में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है सिलेक्ट करके यहाँ से चूज़ कर लेंगे यहाँ पे। अब इसका नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे आपको अपना जेंडर बताना पड़ेगा और यहाँ पे आपको जो है फादर नेम बताना पड़ेगा। तो अब इसके बाद जो है यहाँ पे यहाँ पे फादर नेम बता दे रहे हैं, यहाँ पे आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा जो आपके फादर नेम है। याद रखिए आप अपना ही डिटेल fill करेगा। इस तरीके से जो है नाम, और अब इसके बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी टाइप करना पड़ेगा और उसके बाद पासवर्ड। तो ईमेल आईडी हम देख लेते हैं कि ईमेल आईडी यूज़ करके देखते हैं, हालांकि रिपीटेड ईमेल यूज़ नहीं होगा। खैर ईमेल आईडी हमने टाइप किया, यहाँ पे आप अपना जो है पासवर्ड यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो आप देखें यहाँ पे मैंने सारा डिटेल यहाँ पे मेंशन कर दिया है, आप यहाँ पे खुद क्रॉस चेक करिए। आप अपना ईमेल आईडी टाइप करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे साइन अप बार पे क्लिक करेंगे। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से डिटेल आने लगा है। अब यहाँ सारा डिटेल देख लिया। अगर लगता है कि यहाँ पे आपका जो डिटेल है वो गलत है तो आप चेंज पे जाएंगे, वरना कंफर्म पे क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करते हैं। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से आइकन ओपन हो रहा है अभी।
और देखिए अब क्या आ रहा है, कह रहा है कि एक रजिस्ट्रेशन कह रहा है your registration for Jamia Islamia online application portal has been accepted, यानी आपका ईमेल जो है, यानी फर्स्ट स्टेप जो है एक्सेप्ट हो गया है। आगे ये कह रहा है you will receive an confirmation email soon containing activation. देखिए मेरे पास ईमेल आया, नोटिस करिएगा अभी। तो ईमेल और उस पर एक लिंक है, मतलब इन शॉर्ट में ये कहना चाह रही है कि आपके पास एक लिंक गया है ईमेल पे, और ईमेल जाके ओपन करिए, उस पर एक लिंक आया होगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक जैसे ही करेंगे अकाउंट वेरीफाई होगा, उसके बाद फिर आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा। तो अभी हम सीधा ईमेल पे चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ईमेल आईडी ये है, और यहाँ पे ये ईमेल आईडी मैंने जो टाइप करा था ये पासवर्ड, ये कोड है। हालांकि उस कोड की ज़रूरत अभी तो नहीं है, लेकिन आगे ये करना होगा यहाँ पे कि ये देख लीजिए क्लिक है टू अप्लाई लिखा हुआ रहा है। तो मतलब ईमेल पे जाकर आपको बस एक ही काम करना है, ये जो क्लिक है टू वेरीफाई लिखा हुआ रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, कह रहा है hi Arif, your account has been activated, you can now log in with your email ID and password. अब इसके बाद हम सिंपली लॉग इन कर लेंगे, या फिर डायरेक्ट यहाँ पे साइन इन का जो पैनल इस पर भी जा सकते हैं। मतलब इट्स अप टू यू, आपको अब क्या करना है सीधा साइन इन पे, क्योंकि जो नए स्टूडेंट है वो न्यू रजिस्ट्रेशन में पहला जब ये अकाउंट बन जाएगा उसको या तो इस पर क्लिक करिए या इस पर, बोथ आर द सेम, कोई अलग नहीं है। तो अब इसके बाद जो हम क्या करते हैं, यहाँ पे सीधा साइन इन वाला पैनल पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे ईमेल आईडी जो हमने टाइप करा, हम कुछ चीज़ें डायरेक्ट दिखा रहे हैं ताकि आप जो है गलती ना करें, और यहाँ पे जो है हम अपना पासवर्ड यूज़ कर लेते हैं। अब इसके बाद जो है सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। जैसे जब सबमिट बार पे क्लिक करेंगे इस तरीके का डिटेल आ जाएगा। इसके बाद सबसे पहले माई एप्लीकेशन पे जाना होगा, यहाँ पे इस पर क्लिक कर लेने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा। और अब इसके बाद सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ से आपको कोर्स टाइप सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे हम कोर्स टाइप में centre for coaching and career planning ये सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से भी सेम सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। इस पर जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे इस पर टिक पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए इसके बाद ऐड कोर्स का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। अगर आप मोबाइल से फिल कर रहे हैं तो मोबाइल में आप देखिएगा थ्री लाइन होगा, समझिए मोबाइल में आपका थ्री लाइन इस पर क्लिक करेंगे तो ये सारा इंटरफेस आएगा। और इसके बाद आगे का काम ये होगा कि हम सबसे पहले इस पर क्लिक करेंगे। मतलब अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो ये सारा इंटरफेस आ जाएगा और इस पर पहले क्लिक करेंगे। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे, देखिए मैंने क्लिक किया तो इस टाइप का डिटेल आ गया। देखिए यहाँ पे अभी ये मतलब प्रोसेस में है, तो समझिएगा आप अगर मोबाइल से करें तो थ्री लाइन होगा इस वाले सेक्शन में माई एप्लीकेशन के नीचे। अब यहाँ पे देखिए ये सारे डिटेल, जैसे कैटेगरी आपको बताना पड़ेगा, जो भी जो भी आपकी कैटेगरी है वो आपको बताना पड़ेगा। यहाँ पे ब्लड ग्रुप अगर मालूम है तो ठीक है, अदरवाइज नॉट नोन कर देंगे। गार्जियन नेम जो आपका है वही मेंशन करेंगे। अब इसके बाद नेक्स्ट बात करें, यहाँ पे आपको अपना इमरजेंसी मोबाइल नंबर मेंशन करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको अपना रिलीजन बताना पड़ेगा, किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं। और इसके बाद जो आपको फैमिली इनकम बताना पड़ेगा।
आ, किस किस मोड में आप अपना आंसर देना चाहते हैं, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू किसमें देना चाहते हैं, मतलब जो आप Jamia का एंट्रेंस देंगे RCA का, किसमें देना चाहते हैं, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, तो आपके सेलेक्ट करना। हम यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लें, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। यहाँ पे अगर कश्मीरी स्टूडेंट हैं then yes, otherwise no करेंगे। माइग्रेंट हैं यस, अदरवाइज नो। एनसीसी का सर्टिफिकेट है, एनएसएस का ये अगर है तो ठीक। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर भी बताना पड़ेगा। तो अभी हम रैंडम ऐसे ही एक आधार टाइप कर ले रहे हैं, पर आप अपना जो है एक्चुअल में जो आधार नंबर है वही टाइप करेंगे, ठीक है। यहाँ पे प्राइस मॉडल यानी स्कॉलरशिप अगर आपको मिला है तो मेंशन करना होगा। कोई एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ या इंटरेस्टेड है किसी में तो आपको बताना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप स्पोर्ट्स में, क्रिकेट में हैं या और भी जो भी आपके हो सकते हैं तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। यहाँ पे इसमें मैंडेटरी है। आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट्स क्या है तो वो आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। पॉलिटिकल पॉलिटिकल साइंस है या क्या है, पॉलिटिकल साइंस है, इंटरनेशनल रिलेशन वो है। Position of distinction in leaders, अगर आपको आ, किसी चीज़ में डिस्टिंक्शन मिला है तो यस, अदरवाइज यहाँ पे एन ए पी कर देंगे सिंपल। जैसे क्या है position of distinction leadership held in school या कॉलेज, अगर उसमें आए हैं तो यस, अदरवाइज नो कर सकते हैं। हम यहाँ पे not applicable click करते रहें। अगर आपका आपके पास है तो आप मेंशन कर देंगे। इसके बाद जो यहाँ पे आपका ना एड्रेस बताना पड़ेगा, हाउस नंबर या बिल्डिंग नंबर अगर है तो ठीक है, वरना आप zero one B zero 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 करके आगे बढ़ जाएंगे। अगर नहीं है तो, बट अगर है तो आप अपना जो है वो मेंशन कर दीजिएगा। लैंडमार्क आपको बताना पड़ेगा, मतलब किस एरिया में। तो अभी फिलहाल एग्जांपल हम Jamia का ही ले रहे हैं, तो लैंडमार्क में हम Jamia नगर मेंशन कर रहे हैं, अगर आप देख लीजिएगा। आपको बताना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है हम Jamia नगर ही मेंशन करते हैं, मतलब होम टाउन पे। पोस्ट ऑफिस भी सेम है, अगर आपका पोस्ट ऑफिस अलग है तो अलग टाइप करेंगे। स्टेट बताना पड़ेगा कि स्टेट आपका कहाँ है, तो हम यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट बताना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पे दो चीज़ें हैं। चलिए पहले तो मैं बता देना चाह रहा हूँ कि बहुत आसान है Jamia का फॉर्म फिल करना, कोई टफ नहीं है, कोई भी स्टूडेंट फिल कर सकता है। स्टिल अगर कोई इशू होता है तो बताएंगे। हाँ, आपके पास दो ऑप्शन है, ये हो गया परमानेंट एड्रेस और ये हो गया करस्पॉन्डेंस। परमानेंट तो आप समझते हैं कि जहाँ से एक्चुअल है, करस्पॉन्डेंस में अगर मान लीजिए आप कहीं और आ रहे हैं तो मेरा सजेशन हो कि आप दोनों में सेम टिक करके आगे बढ़ जाइए। हाँ भाई याद रखिए, अगर आप सेंटर जहाँ चाहते हो उस हिसाब से फिर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब इस तरीके से आपको अपना ईमेल आईडी पासवर्ड सारा शो कर रहा होगा। इसके बाद सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक कर लेने के बाद इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या मांग रहा है, आपका फोटो और आपका सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। बहुत आसान है, यहाँ से आप चूज़ फाइल पे जाएंगे और चूज़ फाइल पे जाकर अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे। कहेंगे फ़ोटो और सिग्नेचर कैसे रेडी करें, एक ऐप आता है डॉक स्कैनर, उससे आप अपना फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों स्कैन कर लेंगे, ठीक है, और अपने फाइल में सेव कर लीजिएगा मोबाइल में। अब इसके बाद हम पहले चूज़ फाइल पे जाते हैं। हमने चूज़ फाइल पे जाकर फाइल सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद अपलोड फोटो पे आपको क्लिक करना होगा। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे देखिए इस तरीके से प्रोसेस किया और अपलोड हो गया। आप देखिए थोड़ा सा इनको सांस लेने दीजिएगा, ये फाइनली फ़ोटो अपलोड हो गया है। अभी भी थोड़ा सा प्रोसेस कर रहा है। इस तरीके से अब आपको सिग्नेचर, सिंपल सी बात है, चूज फाइल पे जाइए, यहाँ से सिग्नेचर सेलेक्ट करिए। यहाँ से हमने जो है सिग्नेचर सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको अपलोड सिग्नेचर पे क्लिक करना होगा। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे ये देखिए सिग्नेचर अब अपलोड हो जाएगा।
अच्छा, ये सब कुछ अपलोड होगा तभी आपके यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा। देखिए हो गया। अब इसका देखिए सेव एंड प्रोसीड का ऑप्शन आ गया। अब इस पर क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए अब आगे आ चुके हैं। और इसके बाद थोड़ा सा वेबसाइट या तो स्लो है या फिर कनेक्टिविटी थोड़ा स्लो है, खैर कोई जो भी हो आप देखते चलिए। अब यहाँ पे देख लीजिए, जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा, जैसे यहाँ पे टेंथ का डिटेल, ट्वेल्थ का डिटेल, ग्रेजुएशन का और पोस्ट ग्रेजुएशन का, पर आपको मैंडेटरी जो है वो है ग्रेजुएशन का डिटेल अपलोड करना। मैंडेटरी जो है यहाँ पे ट्वेल्थ का डिटेल है अपलोड करना, सॉरी ग्रेजुएशन का। टेन ट्वेल्व आपके ऊपर है, आप कीजिए ना कीजिए आपके ऊपर है, लेकिन मैंडेटरी यहाँ पे तो ग्रेजुएशन कहाँ से किए हैं आप वो देख लीजिए। अगर आप इसमें से ऑप्शन में देख लीजिएगा, अगर बाय the way इसमें से ऑप्शन में नहीं है तो लास्ट में ऑप्शन एक होगा अदर के करके, अदर सेलेक्ट करके आप अपना मेंशन कर दीजिएगा आप कहाँ से पढ़े हैं। तो यहाँ पे हम ऑप्शन एक बार चेक कर ले रहे हैं। हम यहाँ पे Jamia Millia Islamia देखना चाह रहे हैं, आपका जो भी है बोर्ड है, यानी कि किस बोर्ड से आप पढ़े हैं वो बोर्ड मेंशन करेंगे। तो अभी हम फिलहाल जो है जामिया का, क्योंकि ऐसे तो मोस्टली होगा ही होगा जहाँ तक लग रहा है मुझे। तो ये रहा Jamia Millia Islamia. किस साल पास हो रहे हैं, कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस बार 2024 में पास आउट हो रहे होंगे। तो 24 वाले स्टूडेंट जो है, हालांकि इसमें दो बातें हैं, जामिया ऐसे बोला है कि जो स्टूडेंट मार्कशीट जिसके पास है वही अप्लाई कर सकता है। इस बार एक बार थोड़ा कंफर्म हो लीजिएगा। 24 वाले, जो 23 वाले वो तो सिंपल सी बात 23 सेलेक्ट करके आपको अपना स्कूल का ये सारा डिटेल, कितना फर्स्ट डिवीज़न था यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न लिख देंगे, आ, कितना मार्क्स आपने अपलोड अपलोड या आपको मिला है, आ, वो मार्क्स कितना आया है आपका तो वो मेंशन करेंगे। जैसे सपोज कर ले 400 है, टोटल मार्क्स कितने हैं वो। तो अभी मैं 23 के हिसाब से बता दे रहा हूँ। 24 वाले स्टूडेंट का साथ ये होगा कि बस 24 यहाँ सेलेक्ट करेंगे, समझिए 24 यहाँ सेलेक्ट करेंगे और रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक करेंगे और इसके बाद आपको सीधा यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना। अच्छा, कह रहा है whether you have appeared for civil service examination, मतलब इससे पहले आपने यूपीएससी में अपीयर्ड हुए हैं, अगर हुए हैं देन यस, अदरवाइज नो करेंगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है यस या नो का, तो अगर किए हैं तो यस, अदरवाइज नो कर देंगे। अगर देखिए मैं यस करके देखता हूँ, शायद कुछ ऑप्शन है, अगर किए हैं तो ये सारी चीज़ें क्या क्या डिटेल आपको देना पड़ेगा, तो एक बार आप देख लीजिए। अगर आप यस में हैं तो हम यहाँ पे नो करते हैं, ठीक। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ कि अदर में जैसे पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आप किए हुए हैं तो सिंपल सी बात है, बट जो मैंडेटरी डिटेल मांगा जा रहा है वो आपका ग्रेजुएशन का मांगा जा रहा है, तो हम यहाँ पे ग्रेजुएशन का डिटेल डालते हैं। इसके बाद जो है यहाँ पे हम जामिया ही, तो हम जामिया ही मेंशन कर दे रहे हैं। आपके हिसाब से अपना जो होगा वो देख लीजिएगा। यहाँ पे जो है हम 450 के आसपास है और टोटल जो मार्क्स है वो 500 है। अच्छा, एक मिस्टेक हो रहा है यहाँ पे, मिस्टेक ये हो रहा है कि एक सेकंड मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अच्छा चलिए, हाँ ठीक है। अब इसका टोटल कितने मार्क्स बने हैं वो और ये कितना परसेंटाइल आ रहा है ये तो ऑटोमेटिकली खुद ही ले लेगा, इसमें गड़बड़ हुआ है। यहाँ पे आपको फर्स्ट डिवीजन फर्स्ट मेंशन करना होगा। यहाँ पे टोटल कितने नंबर आए थे वो 450 और टोटल कितने मार्क्स का पेपर था वो अब ये खुद ब खुद ले लेगा। देखिए नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट आगे यहाँ पे शो कर रहा है कि नहीं। अब क्योंकि देखिए समझिए यहाँ पे आपको ये डिवीजन वाला सेक्शन में डिवीजन सेलेक्ट करिए, मार्क्स वाला सेक्शन टोटल कितने मार्क्स आए हैं, टोटल कितने मार्क्स का पेपर था वो और कितना परसेंटेज बना, ऑटोमेटिकली वो कैलकुलेट कर लेगा। अब यहाँ पे रिजल्ट अवेटेड सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है।
जो 23 में या 24 में पास आउट हुए हैं या 22 में हैं तो उनको रियल टाइप सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। रियल टाइप कौन सेलेक्ट करेगा? जो 2024 में पास आउट हो रहे हैं। तो चलिए अब इसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सेव एंड प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक कर लेने के बाद देखिए अभी प्रोसेस कर रहा है यहाँ पे। अच्छा एक बात और, ग्रेजुएशन के मार्कशीट आपको अपलोड करना पड़ेगा। ओके पे क्लिक करते हैं यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे आपको ना रिजर्वेशन कैटेगरी बताना पड़ेगा। आप देख लीजिए यहाँ पे जो माइनॉरिटी स्टूडेंट है, गर्ल्स में ऐसा कोई मेंशन नहीं है, कोई भी हो सकती है। माइनॉरिटी के अंदर आते हैं yes, S C S T women. इस वेमेन में मतलब नॉन मुस्लिम भी हो सकती है, ठीक है। इसमें अब वेमेन में उसका थोड़ी ना कोई जनरल वो कंसिडर किया जाएगा, तो वेमेन कोई भी हो सकती है, मतलब मुस्लिम नॉन मुस्लिम, लेकिन जो मुस्लिम स्टूडेंट वो माइनॉरिटी के अंदर आएंगे। तो यहाँ पे माइनॉरिटी सेलेक्ट करते हैं। वेदर स्टूडेंट, अगर आप जामिया के स्टूडेंट है यस, अदरवाइज नो करेंगे। यहाँ पे यस कर देते हैं। टेस्ट सेंटर आप कहाँ लेना चाहते हैं वो देख लीजिए, दिल्ली में लेना है दिल्ली लीजिए, वरना जहाँ आपके आपके ऊपर ऑप्शन है। अब इसके बाद जो यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करने के बाद देखिए इस पर अभी थोड़ा ये प्रोसेस में बेचारा वेबसाइट बहुत ज़्यादा ही मतलब लचर पचर स्थिति में है, क्योंकि कनेक्टिविटी तो यहाँ पे स्ट्रांग है, वाईफाई से के थ्रू भी इसका बेचारा ढेर हो, हो रखा है। तो चलिए आप ये देखिए, ये सारा डिटेल आपको शो कर रहा है, मतलब इसी तरीके से आपके फाइनली फॉर्म दिखेंगे जो मुझे दिख रहा है। अभी ये थोड़ा अभी भी ये सांस ले रहा है, तो ये सारी चीज़ें आपको दिख रहा होगा इस तरीके से। अब इसके बाद जो है आगे का काम ये है कि यहाँ पे आपको आई कन्फर्म पे क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कन्फर्म एंड सबमिट पे क्लिक करना होगा। ये मैं लाइव दिखा रहा हूँ ताकि आप खुद कर सकें, वरना ऐसा ही कि सिक्योरिटी रीजन की वजह से हमें तो हाइड करना पड़ता है, बट मुझे लग रहा है कि आप खुद कर सकते हैं। अब इसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए इस टाइप का डिटेल आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आपको जिसका फॉर्म फिल करने का जो चार्जेज है, मतलब नाइन फिफ्टी, नाइन फिफ्टी से ज़्यादा ही लगेगा। जैसे यहाँ पे ऑनलाइन सेलेक्ट करेंगे, समझिए जैसे ही इंटरफेस आ गया यहाँ से ऑनलाइन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद का काम ये होगा कि यहाँ से डेबिट कार्ड सेलेक्ट करेंगे। अच्छा, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है देन क्रेडिट कार्ड यूज़ करिए, डेबिट जो भी कार्ड है, लेकिन याद रखिए यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड की ज़रूरत पड़ेगा। अब इसके बाद प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे, मतलब आप आ चुके हैं फाइनली पेमेंट करने को लेकर। यहाँ पे इस टाइप का डिटेल आएगा। तो इसका ये मतलब है कि 950 तो आपका फॉर्म का चार्ज हुआ और twenty five rupees extra charge और लगेगा डेबिट कार्ड चार्ज, तो टोटल 975 के आसपास पेमेंट लगेगा जामिया के आरसी के फॉर्म में। अब इसके बाद पे नाउ पे क्लिक करेंगे। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो इस टाइप का डिटेल आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको पे यूजिंग कार्ड पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको अपना कार्ड डिटेल बताना पड़ेगा, एक्सपायरी डेट, सीवी, ये सारी चीज़ें। और इसके बाद पे नाउ पे क्लिक करेंगे। इसका जैसे ही पे नाउ पे जाएंगे, सिंपल सी बात है, आपके पास ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालेंगे, वेरीफाई होगा, इस तरीके से पेमेंट डिटेक्ट हो जाएगा और उसके बाद आपके जामिया का फॉर्म सबमिट हो जाएगा। पेमेंट हम नहीं दिखा रहे हैं क्योंकि पेमेंट फालतू का इधर, मतलब एक एग्जांपल के तौर पर मैं आपको दिखाना चाह रहा था, तो ये आप होपफुली समझ गए होंगे। फिर आप कहेंगे फॉर्म कैसे हम प्रिंट करें, वो बहुत आसान है। जैसे अभी मैं होम पे जा कर के दिखाता हूँ कि आपके, जैसे मैं एप्लीकेशन पे गया, अभी तो मैंने पेमेंट किया नहीं है, बट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपका पेमेंट हो जाएगा तो कैसा होगा।
वेबसाइट जो है देखिए इस टाइप का डिटेल आ रहा है। अभी हम क्या करते हैं, जैसे आपका फॉर्म अगर सबमिट हो जाएगा ना तो कंफर्म एंड पेड का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे, मतलब पेमेंट कर देने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा जब माई एप्लीकेशन पे जाएंगे। अब रहा सवाल प्रिंट कैसे करेंगे, तो इस पर आपको क्लिक करना है आई बटन पे और इस टाइप का आपको फॉर्म आ जाएगा, शो करेगा। अब इसके बाद करना क्या है, क्योंकि डायरेक्ट प्रिंट हो नहीं पाएगा आपसे, तो मतलब मोबाइल से कर रहे हैं तो लैपटॉप से तो हो ही जाएगा। तो यहाँ पे शेयर बटन है, शेयर पे क्लिक करेंगे और शेयर पे क्लिक करने के बाद नोटिस करिएगा, देखिए यहाँ पे आपके ही मोबाइल में जो है ना प्रिंट का ऑप्शन आएगा। एक सेकेंड, शेयर पे मैं फिर से जा रहा हूँ और ये रहा, यहाँ पे देखिए प्रिंट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे प्रिपेयर हो चुका है। अब इस पर इसके बाद क्या करना हो, यहाँ पे pdf वाला सेक्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक कर लेने के बाद देखिए यहाँ पे सेव वाला आइकन पे क्लिक कर लिए हम। इसका मतलब अभी हमारे pdf सेव हो चुका है, pdf रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मतलब कैसे फॉर्म अप्लाई करने के बाद प्रिंट कर पाएंगे वो मैंने बता दिया। बाकी ये कि आप, आप Jamia RCA के तैयारी कर रहे हैं और उसके लिए इन्होंने जो है सिलेबस तो बेसिकली यूपीएससी का ही रखा है, या सिलेबस को समझने के लिए इसका नोटिफिकेशन देख लीजिए पहला। दूसरा ये कि Jamia RCA का जो है पिछले पाँच से छः सालों का क्वेश्चन पेपर जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म क्रिएट किया गया है, उसको fill करेंगे और with terms and condition question paper जो है आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो गूगल फॉर्म है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उससे आप उस गूगल फॉर्म को fill कर लीजिएगा। बाकी कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिएगा। Thank you.